गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज मैं फिर आपके साथ हूँ एक नई वीडियो लेकर। आज हम एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक इतिहास कक्षा छठी का पाठ नौ, व्यापारी, राजा तथा तीर्थयात्री के अभ्यास कार्य पर चर्चा करेंगे। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। आओ याद करें, निम्नलिखित के उपयुक्त जोड़े बनाओ। प्यारे बच्चों, आपको इसमें सही मिलान करना है। देखिए, यहाँ पर आपको वाक्य दिए गए हैं। दक्षिणापथ के स्वामी मुवेंदार अश्वघोष बोधिसत्व श्वेन तसांग, और इनका मिलान करना है आपको। बुद्ध चरित्र, महायान बौद्ध धर्म, सातवाहन शासक, चीनी यात्री, चोल, चेर और पांड्यो। इसका मिलान करते हैं। उत्तर देखिए, दक्षिणापथ के स्वामी का सही मिलान होगा तीसरे विकल्प सातवाहन शासक के साथ। मुवेंदार का मिलान होगा पांचवें विकल्प चोल, चेर, पांड्य का के साथ। तीसरा अश्वघोष, अश्वघोष का सही मिलान है प्यारे बच्चों बुद्ध चरित्र। तो यहाँ पर जो आपका पहला विकल्प है बुद्ध चरित्र, उसके साथ मिलान करेंगे। बोधिसत्व, बोधिसत्व का सही मिलान होगा महायान बौद्ध धर्म के साथ। और आखिरी है श्वेन तसांग, एक चीनी यात्री था, तो इसका सही मिलान होगा चौथे विकल्प चीनी यात्री के साथ। प्रश्न दो, राजा सिल्क रूट पर अपना नियंत्रण क्यों कायम करना चाहते थे? और इसका उत्तर है, शासक कर के लाभ के लिए रेशम मार्ग पर नियंत्रण करना चाहते थे, क्योंकि इस रास्ते पर यात्रा कर रहे व्यापारियों से उन्हें कर शुल्क तथा तोहफों के माध्यम से लाभ मिलता था। प्रश्न तीन, व्यापार तथा व्यापारिक रास्तों के बारे में जानने के लिए इतिहासकार किन-किन साक्ष्यों का उपयोग करते थे? उत्तर, इतिहासकार व्यापार तथा व्यापारिक रास्तों के बारे में जानने के लिए बर्तनों का उपयोग करते थे। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जहां ये बर्तन बनते थे वहां से व्यापारी अलग-अलग जगहों पर ले गए होंगे।
प्रश्न चार, भक्ति की प्रमुख विशेषताएँ क्या थी? उत्तर, भक्ति की प्रमुख विशेषताएँ हैं, पहला, किसी देवी या देवता के प्रति श्रद्धा को ही भक्ति कहा जाता है। भक्ति का पथ सबके लिए खुला था, चाहे वह धनी हो या गरीब, ऊँची जाति का हो या नीची जाति का, स्त्री हो या पुरुष। दूसरा, भक्ति मार्ग अपनाने वाले लोग आडंबर के साथ पूजा पाठ करने की बजाय ईश्वर के प्रति लगन और व्यक्तिगत पूजा पर जोर देते थे। और तीसरा, भक्ति परंपरा ने चित्रकला, शिल्पकला और स्थापत्य कला के माध्यम से अभिव्यक्ति की प्रेरणा दी है। प्रश्न पाँच, चीनी तीर्थयात्री भारत क्यों आए, कारण बताओ। और इसका उत्तर है, चीनी बौद्ध तीर्थयात्री फा शिएन, इतिसंग और श्वेन तसांग भारत की यात्रा पर आए थे। वे सब बौद्ध के जीवन से जुड़ी जगहों और प्रसिद्ध मठों को देखने के लिए आए थे। इसलिए वे सबसे पहले बुद्ध के जीवन से जुड़ी जगहों से परिचित हुए। वे प्रसिद्ध मठों को देखने गए। उन्होंने किताबों और बुद्ध की मूर्तियों को इकट्ठा किया। श्वेन तसांग तथा अन्य तीर्थ यात्रियों ने उस समय के सबसे प्रसिद्ध बौद्ध विद्या केंद्र नालंदा, बिहार में अध्ययन किया। यह उस समय का प्रसिद्ध बौद्ध मठ था। प्रश्न छः, साधारण लोगों का भक्ति के प्रति आकर्षित होने का कौन सा कारण होता है? उत्तर, साधारण लोग भक्ति मार्ग या परंपरा की ओर इसलिए आकर्षित हुए क्योंकि हमारी वैदिक परंपरा बहुत कठोर थी। इसमें जाति व वर्गों को ध्यान में रखा जाता था। यह कुछ लोगों को ही पूजा करने की अनुमति नहीं देता था। वे मंदिर में भी प्रवेश नहीं कर सकते थे। लेकिन भक्ति का पथ सबके लिए खुला था, चाहे वह धनी हो या गरीब, ऊँची जाति का हो या नीची जाति का, स्त्री हो या पुरुष।
प्रश्न सात, तुम बाजार से क्या-क्या सामान खरीदती हो? उनकी एक सूची बनाओ। बताओ कि तुम जिस शहर या गांव में रहती हो वहां इनमें से कौन-कौन सी चीज़ें बनी थी और किन चीज़ों को व्यापारी बाहर से लाए थे। उत्तर, बाजार से खरीदी गई वस्तुओं की सूची। पहला, कपड़े, दूसरी मिट्टी से बनी वस्तुएं, तीसरा चावल, चौथा जूते और पांचवा किताबें। ऊपर दी गई वस्तुओं में किताबें, कपड़े तथा जूते व्यापारियों द्वारा बाहर से लाए जाते हैं, जबकि मिट्टी से बनी वस्तुएं व चावल शहर या गांव में ही उपलब्ध होते हैं। प्रश्न आठ, आज भारत में लोग बहुत तीर्थ यात्राएं करते हैं। उनमें से एक के विषय में पता करो और एक संक्षिप्त विवरण दो। यहाँ पर आपको करने के लिए संकेत दिया गया है। तीर्थ यात्रा में स्त्री, पुरुष या बच्चों में से कौन जा सकते हैं? इसमें कितना वक्त लगता है? लोग किस तरह यात्रा करते हैं? वे अपनी यात्रा के दौरान क्या-क्या ले जाते हैं? तीर्थ स्थानों पर पहुंचकर वे क्या करते हैं? क्या वे वापस आते समय कुछ लाते हैं? चलिए अब इसका उत्तर देखते हैं बच्चों। लोग बहुत सारे स्थानों पर पूजा यानी तीर्थ यात्राएं करते हैं। इनमें से एक स्थान हरिद्वार है। यह हिंदुओं के लिए बहुत प्रसिद्ध स्थान है। यहाँ हर कोई व्यक्ति जा सकता है। यह लोगों के लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ गंगा नदी पहाड़ों से निकलकर मैदानों में प्रवेश करती है और लोग इस स्थान पर धार्मिक स्नान कर सकते हैं। गंगा का उद्गम हिमालय में हुआ है। यहाँ भगवान शिव और अन्य देवी देवताओं के बहुत सारे मंदिर हैं। सावन के महीने में लोग यहाँ उत्साह के साथ घूमने आते हैं और गंगा जल के साथ भगवान शिव की पूजा करते हैं। वे पवित्र गंगा जल लेकर विभिन्न स्थानों के लिए पैदल यात्रा करते हैं। तो प्यारे बच्चों, इस पाठ का अभ्यास कार्य पूर्ण हुआ। आशा करती हूँ कि आपने वीडियो को ध्यान से देखा और सुना होगा। इन सभी प्रश्नों को अपनी नोटबुक में नोट कीजिए। आज के लिए इतना ही। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अन्य शैक्षणिक वीडियो देखने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए। अगली वीडियो में आपसे फिर मिलूंगी, तब तक के लिए धन्यवाद।